Hello students, welcome to your economics class. आजी आमी Indian Economic Development भारत और अर्थनितिक पिकाह खंड़तूर, second chapter. भारति और अर्थनिति उन्यस्खा पन्छास उन्यस्खा नोपवे. Indian Economy 1950-1990 पार्ट B start करीम. आजी आमार दिस्केशन और टापिक हपो. Origin and Development of Plans in India. भारत अपरी कलपनार उटखा आरू उन्यस्खा आरू न्यस्खा आरू न्यस्खा. In India, if you look at the origin of plans in India, the first systematic attempt of economic planning was made in 1934, when M. V. Cesarai published his book, Planned Economy to India. भारत अर्थनेटी पुरिकलपनार प्रथम स्रिंखला बठब पर्शेश्था उन्यस्खा सोट्री सोनट करा हैसेल, जिटिया एम विश्यसराय तेखेतर ग्रांथ भारत अर्थनेटी प्रिकलपितो अर्थनेटी प्रकाह करेशेल. एगेन इन 1938, इंदियान नेशनल कॉंग्रेस सेट अप्टी नेशनल प्लाणिंग कमिटी, विट जाहरला नहेरू एज़ेट्स चेर्मन प्रकेपुन और 1908 सनट भारत यातियों कंग्रेसे जाहरला नहेरूर हभापतितत जातियों प्ल्कलपना आयू स्थापन करेशें. But all these plans were never implemented because of the indifferent attitude of the British rulers. In 1944, the Government of India set up Department of Planning and Development and it introduced short term and long term plans for restoration of normalcy after war and for economic reconstruction and development. किन्तु ब्रेटिस हाखगा कलर निरोपेख्ष मुनुभाबर करने ए आसनी बिला कितियो काज्य कोरी करवा हुआ नासिल उन्नुसको स्रोली सनलट भाराचर कड़े परिकल पना आरो उन्नुएन बिभाग स्थापन करे ए ए बिभाग्तो युशुछ भ्रेट डेक खनाच स्वाभाविक अबस्थापनर लगदे लगत ऐ अठोनेटिक उन्नाआ आरो प ant गठनार भभे तेहशु माँन हर्श का लीन आ in March 50, 1950 when the Planning Commission of India with the Prime Minister as its Chairman was established to assess the country's available resources and to formulate a plan for their most effective use. The Planning Commission fixed the period of plans at five years. The draft outline of the first five-year plan was presented in July 1951 and the plan covered the period 1st April 1951 to 31st March 1956. Thus, the first five-year plan was launched on 1st April 1951. So, this is the origin of lands in India. So, this is the origin of the process to settle in July. To determine the objective, the next one comes out of the order of the future and this is the origin of the future. The other ideas and ideas will make you into the future and although the future is considered as a result of the future, the leaders and the story will make you model the future. आरंभखरा होईशेल कोजिके एने दोरे बारोटियो परिकलपनार स्रिस्टी होईशेल एटिया ए उत्खर होईटे आमी आर्वाता इन्फर्मीशन जानी थोब लाकी पो हेटु होईशे जे परिकलपनार बंधर दिन बुलीले की बुजा जाए वोट इस प्लेन होलिडे इगो थातो आमी बुजीला तिनी बार कोई पन्शबार्खेक परिकलपनार साभाबिक अनुक्रम जीतुआसे ताथ बाधा प्राप्ट होईशे आमार प्रथम तिनी खन परिकलपना तालिका करण उनुजाईए आगबही गोईसे माने मा कोईदे सु प्रथम पन्शबार्खीक परिकलपना उन्मैस ख एकाउन शॉन और एकेपरियूलिण परा उन्मैस ख साप्पपण सों और 31 मार्शोला के आ आचेले दीती ओखन पन्शबार्खीक عण्मैस ख सर्खस्ती सोनोर एक्ट्रेस मार्च छोले के हो बगुटिके ए तिनी खन हुकोलों में सोली गोई छिले किन्टु ए धर्ड चिकन पुरिकल पना आशे तार हेखोर भागुलों खुबिधार स्थी होई छिले जे उन्नस्कोर पյँखस्ती सर्खस्ती मने तितियो पुरिकलपना होनोर हेखोर पुर्खटूर जी सोना से तास भारत आर पाकिस्तान अमाजो जुद्धा हमगोटि Spread मिवेखे भाबै भारते 19 узнаar 22 हमू मने भारते निजर देखोनार जिमान्बुर पुरिकलपना कोरिवे थो परत करश करिए बुलोई बैठो होईशिल अठात हमपधमु जुद्धर ड्रेब्बो हमोगरी उपड़नर बाबे खोटवा होईशिल तोदो परी किसुमान बाहिरा देख्यो प्रधान कोई कोबले-कोले अमेरिका जुक्तरस्ट भरतर बिपोख्ये है ठियो दिशिल आरो आम हमपदर स्थितितु ओस प्रस्ट भरतर होई परी सेल अठात हमपदर कोबले-कोले नातोनी होईशिल देख्यो नर आन कुनु उपाएन दासिल जे बाबे तिनी बोसरर बाबे परिकल्पना बाद्दिया होईशिल ए तिनी बोसरिया होमोईस्वा होईसे उन्दोष्ण सो खोस्ते सनल एक अप्रिल और बॉर उन्य छ उनोहुत्तार सनल एक्टरसमार्च होल एके ए होमो नसवाइ दे खनात तिनी होन जे बोसरिया परिकल्पनार ग swiftन कॉरा होईसेल हे बाबे ए मोसे अचान दू किवा होईके परिकल्पनार बंधर दिन our normal sequence of five years was just of tries our first three plans went scheduled first five year plan started when first april 1951 and completed on 31st march 1956 second plan first april 1956 and lasted till 31st march 1961 and third five-year plan started from 1961 first april and completed on 31st march 1966 so in 1965 66 that means it is the final year of third plan the country had a war with pakistan and it had to divert its development expenditure to urgently required defense needs moreover there were some foreign countries especially we can say the name of usa they turned hostile to us and stopped their economic aid for our country for planning therefore the resource position does become unclear we were left with no option but we have to give up planning for a period of three years so during these three years that means 1st april 1966 to 31st march 1969 we had three annual plans so this period is known as plan holiday i hope you all are clear with the topic plan holiday but it was clearly it was clearly what is economic planning economic planning or meaning key authentic protocol plan a card bullet planning refers to systematic efforts by government agencies to bring to bring about quantitative and also qualitative improvements in the economy within a predetermined time period it implies government's intervention in the functioning of free price mechanism the need for intervention arises because of the weakness in the functioning of free market in india the real beginning of planning was made on march 1950 when the indian planning commission was established in july 1951 the commission submitted its draft outline of the first five-year plan to be effective from 1951-52 to 1955-56 the पूर्ब निर्धारित हमाजिक तथा अर्थोनितिक किसुमाद लग्ख अर्जनर प्रसेस ठाई होई से अर्थोनितिक परिकल्पनाई। हेवाबे राष्ट्रोर डारा निर्धारित निति अनुजाई अर्थोनितिक क्रिया कलाप नियंद्रन कोडी जिवन निर्भाहर मान उन्नत कोडी बोलोई। जी हो निदिस्ट परिकल्पना हाटतलुआ होई ताके आमि अर्थोनितिक परिकल्पना बुली बुजु। पास पुषरिया हमोहिमार भिक्तित प्रस्थोत करा अर्थोनितिक परिकल्पना पन्छ बार्खिक परिकल्पना बुली उक्वा है। भारतर अर्थोनितिक परिकल्पना हमोहिशे पन्छ बार्खिक परिकल्पना। भारतर प्रथम पन्च बार्खिक परिकल्पना उन्यस्ख एकाउन सनर एक एप्रिल और परा आरम्भ होए उन्यस्ख सापपन सनर एक्ट्रेस मार्स तारीखट हम्पुनागरा होशील। यार विशट आमार एई गुटे उनिट टूर सबतके इंपर्टेंट जेटो टोपिक हेटो आमी दिसके स्कुरीम हेटो होशे भारतर उन्यस्ख परिकल्पना हमुहर हाधारन लग्ख हमुह किगे there are just some common goals or you can say objectives so what are the common goals or objectives of development plans in India usually we can say that India adopted economic planning to fight poverty therefore the basic or central objective of economic planning in India is to abolish poverty and to achieve highest possible standard of living for its masses. भारते दोरिट्डटर विपखे जुजदी बरबाबे अर्थनितिक परिकलपना ग्रहन करिशिल. गटिके भारते अर्थनितिक परिकलपनार मुख्य उद्डेसोतु हुए से दोरिट्डटर निर्मूल करा आरू जनहाधारन और जीवन धारन और मान्दन दो हाइब्भाइपप उस्च स्टरलोई करहाई निया. So, the common goals or objectives of development plans in India भारते अर्थनितिक परिकलपना हमुखर हाधारन लख़बु हुए से एन धरनर, economic growth, authentic बिकाः, modernization, आधुनिकी करन, self-reliance, social justice, हमाजिक नियाई, increase in employment, नियु ब्रिधि. पर्शमोटे अमे डिसकेश कोरीम, economic growth, authentic बिकाः, increase in national income as well as per capita income has been the foremost objective of Indian planning. Increase in national income and per capita income implies economic growth. For economic growth to take place, it is necessary to produce more goods and services. It is only then the people of India will be able to enjoy a more rich and varied life. To produce more outputs of goods and services in the country, either a large stock of productive capital or a large size of supporting service like transport, banking, communication or an increase in the efficiency of productive capital and services is required. Thus, growth refers to increase in the country's capacity to produce more output of goods and services. And, of course, for growth to take place, per capita availability of goods and services, that is, per capita income must increase. जातियों आई, आरो जनमुरी आई, ब्रिधिक करातू, भारतियों परिकलपनार प्रधान लईक्ख, बाव उद्देश्चु, जातियों आई, आरो जनमुरी आई, ब्रिधिये, की करे? अर्थनितिक बिकाख, खक बुझाए, अर्थनितिक बिकाख, लाफ कर बोले हले, ओधिक ड्रेब्बो आरो हेवा उत्पादन कर बोलागीबो, आरो के बोल तेतिया है, भारतर जनमुरे, एटा ओधिक सहुकी, आरो परिबोर्टितों उन्नत, जिबन उपभो कर बोले है, ख परिबो हन बेंग ब्यबोस्था जुगाजो गित्तादीर परिजन, नाइबा उत्पादन हील मुल्धन आरो हेवा हमुहर डख़ बृधि हुआर परिजन आसायाद, आनको थात कबुले कोले, बिकाखे डेख़नोर अधिक परिमानो ड्रेब्बो आरो हेवा उत्पादनोर ख्योमता बिर्धिके निर्डेख कोरे उठाद इ उत्पादनी ख्योमता बिर्धिक निर्डेख कोरे लगोते होबो जे बिकाख होबोले होले किन्टु जन प्रोटी प्राप्टब्यो ड्रेब्बोर हेवा उठाद जन मुरी आई बिर्धिक होबोई लेगीबो so now let's proceed towards the second common goal that is modernization to increase the output of goods and services the producers in the economy must adopt new technology what do we mean by new technology that is better or modern way of production for example a farmer can increase the output by using high yielding varieties of seeds instead of using old or traditional ones similarly a factory owner can produce more by using advanced and modern machines besides raising productivity level modernization also helps in improving the quality of product and also in lowering the cost of production so therefore indian planners laid more emphasis on modernization modernization does not confine to the use of only new technology in production but it also refers to change in social outlook so for example here we can say that there should be no gender inequality men and women should have the same rights every modern society also makes use of women talent we find women working in the banks schools factories mncs etc क्रेकल्पनार आर डितियो टो हधारन लख्षो अमें आलोसना करें आधुनीकी कि किकरन ड्रोयपो आरु हेवार उत्पादन और प्रिमान प्रिध्धी करिवलोई हले, देखन और उत्पादन कारी हकले नोतुन प्रजुक्टिव इद्ध्या, याट नोतुन प्रजुक्टि विद्ध्या बाने की बुजवा होशे? जे अधिक उन्यत बा आधुनिक उत्पादन प्रकारोर 20 बेबोहार कोरी उत्पादन बिढ्धि करवपारे। प्रकारोर 20 बेबोहार कोरी उत्पादन बिढ्धि करवपारे। बिभीन्नो कर्मा अहुं स्थाफन जेने बेंक स्कूल, कार्खाना, व्रिखत रास्ट्रियो कोम्पेनी इतादिक मोहिला कर्मिक देखा जाए। ये हे कबपड़ा जाए जे आधुनिकी करवणार जोरेयोते हमाजिक जी पुरुनिकोलिया दिस्टिभंगिया से तारू पुरिबोट्टन निस्चोय कोई गोतिबौ। after that we will discuss our third objective or common goal, तृतियो तु हधान लग्खा हब शाबलम बिता, that is self-reliance so first of all let me tell you that what is the meaning of self-reliance self-reliance refers to the reduction in the dependence on foreign aids or concessional foreign capital श्राबलम बिताई बोईदेखिक हाहाज बा, बोईदेखिक मुल्धन अनुग्रहर उपरत देखनर निर्भर हिलोता ह्राह करातुक बुजै बोटिके, कुबब पराज्याई, जै श्राबलम भी एकन देख रुपायान करातु, अनुटमेटा गुरुट्टपुर्णा लग्खा One of the most important long-term objectives of Indian planning was to attain economic self-reliance. In fact, political independence without economic independence could be simply incomplete or you can say it could be meaningless. So, the objective of self-reliance adopted by Indian plan has two dimensions. First one is import substitution of certain critical commodities so as to lessen the dependence on foreign countries for commodities that are of key importance of the economy. Now, the second one is promotion of exports so that we can earn more to finance our rising bills of imports. Now, the second one is the second one is the second one that is the second one that has the second one. प्रक्युत अटे अठनेटिक स्टन्टार अभिहने राजनेटिक स्टन्टा अठो हिन बा ओहुम पूर्णबिलिकवा पराजाए। एक खेत्रत भारतियो परिकल्पने दूता प्रिस्थ बा दूता डिख ग्रहन करीशे साबलम्मिता उद्डे सोटु हफल पूर्भग भाबे गरही टुली बोले। प्रशंतु है शे अठोनीटिक खनर बाबे जी बिलाग ड्रवभग हमोगरी ओटी ग्रुट्ट पूर्णबिला कर किसुमानोर आम्दानी प्रोटी कल्प ड्रवभग उत्पदन करा। जाते तेने बूर ग्रुट्ट पूर्णब ड्रवभग भाबे बिदेखोर उपरत डेखोनर नियर भर हिलता ह्राख पाए। गोतिके एटा होरू हब्दत कभपरा जाए जे आमी आम्दानी ह्राख करा तक ठाकोशे। हेईबुर ड्रवभ जीबुर आमार कार्ने अठीकोई ग्रुट्ट पूर्ण। दिजीटो होईशे बर्धितो आम्दानी बिलार खरस बहनर भाबे रप्तानीर उद्नोती हाधन करा। जाते ओधी परिमानोर बोईदेखिक बिनीमोय मुद्रा आर्चन करेबा पराजे कोटिके शाबलम्बी एखन देख गरही टुरली बर कारने दूता दिख़त आमी काम करेब पोलेकेबा प्रठम होईशे जे आमार दिख़त आम्दानी प्रोटिकल पन्दमाने आम्दानी प प्रिद्धी, एडूता, लोईखों आमार डिस्कूस करेबले बाकिया से, अब्जेक्टिब्स डिस्कूस करेबले बाकिया से, आमी नेक्स वीडियो पर स्टार्ट करें, थेंक यू स्टूदेंस